नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमंख खना हुए उपर्थी क्लिनिक के इस प्रोग्राम में आपका एक बार फिर स्वागत है साथियों, आज हम बात करेंगे वेरिकोज वेंस के विशेह में वेरिकोज वेंस आजकल एक बहुत बड़ी समस्या हो गई है हम देखते हैं हमारे ग्लिनिक पे इसके पांच मरीज लगबग रोज आते हैं आज का जो लाइफ स्टाइल है, वो गेफ्टी का खाड़े रहने वाला हो गया है और यहां बड़े दुर्भागी की बात है कि आज बड़े बड़े मॉल्स में सब जगाँ पर कुर्सिया नहीं पड़ी होती है मतलब मानवधिकार का बहुत बड़ा हनन होता है कि जो यह मॉल वाले हैं वो यह चाहते हैं हमारा इंप्लॉई ना बैठे आने वाला ना बैठे आने वाला तो चलो समझ में आता है शोरूम पांच मिनट के लिए आएगा चला जाएगा लेकिन जो बच्चियां मॉल्स में काम कर रही हैं बड़े बड़े शोरूम्स में काम कर रही हैं जो नौजवान बड़े बड़े मॉल्स में काम कर रहे हैं वो सुबह राज से राज 10 बजे तक खड़े रहते हैं उनके बैठने के लिए कुर्सी नहीं होती है तो यहाँ सार सबसे पहले साथियों बताते हैं वहां कंडिशन होती है कि जहां पर आपकी वेंस में ब्लड जा तो रहा है लेकिन ब्लड जो है वहाँ वापस पंप नहीं हो रहा है हर्ट की तरफ अग जो यहां कंडिशन होती है तो यहीं कंडिशन वेरिकोस वेंस कहलाती है नॉर्मली यहां पैर में होती है लेकिन यहां वेरिकोस वेंस शरीव में कहीं भी हो सकती है लेकिन क्योंकि पैर आपका सबसे एक हर्ट से दूर ओर्गन होता है कहना चाहिए हर्ट की पंपिंग के इस लिए इसका ज़्यादा दिक्कत पर में पाया जाता है आते हैं इसके कोजसिके विशें की तरफ। इसका काउस शाथी ओवहए ही होता है कि जब आपका ब्लॉट जो गया है वहां ब्लॉट पैर तक गया है पेरीफिरल एर्या में गया है और वहाँ उपर नहीं pump हो पाता है आम तोर पे जो हमारी muscles होती है और पैर की या जहां भी वेरिकोस वेंस उसके आस पास की वो blood को उपर की और pump करती है लेकिन कभी-कभी यहां muscles ठीक से blood को उपर नहीं pump कर पाती है और blood pool होने लगता है इखटा होने लगता है veins में उस इस्थिती में veins torturous हो जाती है और छोटे-छोटे valves होते हैं veins में वहाँ valves blood के back flow को रोकते हैं तो जब यह valves खराब हो जाते हैं यानि blood back की तरफ आने की condition में हो जाता है और veins blood को उपर pump नहीं कर पाती है उस इस्थिती में varicose veins उत्पन होता है इसके symptoms हाती हो symptoms इसके आपने अखसर देखे होंगे पैर में लगता होगे torturous type veins आपस में उल्ही होई veins का कुच्छा है skin में blueness आ गई है पैर में नीचे रखने में दर्द हो रहा या थोड़ा extreme condition में होता है और जब भी पैर जादा देर नीचे रखा तो सारी veins दिखने लगी यहां condition आपको अगर हो रही है तो यही symptom है varicose veins का इसको जाँच करने के लिए veins का color doppler एक जाँच होती है color doppler कराने से आपको अपने veins की वास्तवे की जिती पता लग सकती है या पता लग जाती है बहराल यह समस्य अगर है तो इसको दूर करने की दवा भी है आपको सर्जरी को रोकने की दवा भी है हम आपको बताएंगे इसको ठीक करने की दसकार कर होमियोपेटिक दवाओं के विशह में लेकिन उससे पहले सातियों आपको फिर हम अगाह कर दें कि यह आपकी जानकारी के लिए है किसी भी दवा को इस्परिमेंट के तौर पे नहलें एक उसल चिकिस्तक से दवा को प्रिस्काइब कराएं और प्रिस्टिप्शन के बाद ही दवा लें उससे आपका बेहतर ईलाज होगा पर्मनेंट ईलाज होगा और आपका ओप्रेशन भी होमियोपेथी के मा caffeine से पच जाएगा चलते हैं सातियों आपको बताते हैं होमियोपेथी में वेरिकोज वेंस को दूर करने की दस्कारगर होमियोपेथी दवाएं सबसे प्रीमियम दवासातियों जो होमियोपेथी में वेरिकोस वेंस को ठीक करने की है वहाँ है हेमेमिलिस आप हेमेमिलिस 30 दो दो बून दिन में तीन बार उस कंडिशन में ले सकते हैं कि जब आपके वेरिकोस वेंस हुआ हो वहाँ पर वेंस आपकी टॉर्चरस हो गई हो लगता है कि व्कुल गरम हो गई हो और पुरा उभार के में तीन बार इस्तमाल करना शुरू कर दें, आप देखेंगे कि आपके वैरिकोज वेंस में फाइदा मिलने लगा और आप ठीक होने की तरफ बढ़ने लगे, बहुत common condition जो कि वैरिकोज वेंस के साथ जुड़ी होती है, वह है वैरिकोज अलसर, तो अगर आपको वैरिकोज बनाएं, फिर उसकार आपको घाओ होना शुरू हो गए, इसमें से आपको नीले रंग का पढ़ गया, पूरा पह, नीले रंग का पढ़ गया, उसमें धाओ होना शुरू हो गए, उस condition को ठीक करने की होमियोपैती में बहुत कारगर दबा लेकैसिस है, आप लेकैसिस ये व आपको लेकैसिस वन एम, तीन खुराग पंच पर मिनिट के फासले पर वीकली आपके रिस्क्यू पर आएगी, और आपको ठीक करेगी, फिर साथी हो एक और कंडिशन आती है, जिसके होती स्पाइडर वेंस, यहाँ वेरिकोज वेंस का हलका रूप होता है, वेंस बहुत ज अब कर्ची दवां कारबो वेज़ वेजेटिबलिस है, कारबो वेज़ थर्टी पावर में दो दो बूर दिन में तीन बार आप ले लें, जब आपके हाँ स्पाइडर वेंस का केस हो, यानि वेंस महिन महिन उपर तो आ गई, टॉर्ट रस तो हो गई, लिकिन वह भार वाल क्रैम पार हैं उस इस्तिती में होमियोपेथी में वेरिकोज़ेंगे को आराम देने कि और ठीक करने की बहुत कारगर दवा है पलसेटिला पलसेटिला नाइगरा 30 पावर में 2,2,3 तीन बार आप उस कंडिशन में ले सकते हैं जब आपके मेरे को बेंस हुआ हो और जो बेंस है वो पेंफुल हो रही हो उनमें क्रैम सारा उनमें खिचाव आ रहा उनमें आठन हो रही हो तो पलसेटला 30 पावर की दवा जो है यहाँ के रेश्क्यू के लिए आएगी और आपको ठीक कर देगी ऐसा मैं समझता हूँ ऐसी मुझको उमीद है पलसेटला के मरीज को basically प्यास नहीं लगती है वहाँ कंपनी में लोगों के साथ रहना चाहता है अकेला पन उसे बुरा लगता है और उसको सांतुना से आराम मिलता है तो यहाँ सारे सिम्टम्स अगर आपने पाए जा रहे हैं पलसेटला का मरीज मरिदभाशी भी होता है तो अगर यहाँ सिम्टम्स आप में पाए जा रहे हैं तो आपको होमियोपेथी में वेरिकोज वेंस को ठीक करने की सबसे अच्छी रवा आपके लिए पलसेटला है तीसी कंडिशन आती है साथ हे हो आपके वेरिकोज वेंस हुआ हो और बहुत आपके सक्त होगाई हो वेंस करी होगाई हो गाठें बनती हो दिख रहे हो तो अगर यहाँ सिति आप में होती है या मैं कहूंगा कि कोई भी सिति वेरिकोज वेंस comp прогendalo की है बायोकेमिक दबा है तो यह टैबलेट फॉर्म में आपके पास आएगी, इसका आप चरचर टैबलेट दिन में चार बार ले लें, आप देखेंगे कि जो आपके हाडनेस है, नौटी दाठ है ऐसी वेंस में, यहाँ जो है ठीक हो गई, आपकी वेंस मुलाइन पड़ गई, औ यह आप ठीक होने लगेंगä, फिर साथी कंडीशन आती है कि आपके वैरिकोز वेंस है और कोई पेन नहीं हो रहा, तो अगर आपके वैरिकोस वेंस है उसमें कोई pain नहीं हो रहा, लेकिन वैरिकोष वेंस बना है और आपका सरीर थुल्थुल मोटा और गोरा है, तो उसी सि बहुत अच्छी रवा कलकेरिया कार्फ है आप कलकेरिया कार्फ 30 22 दो बून दिन में तीन बार ले लें आप देखेंगे कि आपका पेनलेस वैरिकोज वेंस ठीक हो गया अगर यहाँ सिम्टम है तो आपके वैरिकोज वेंस ठीक हो गई और आप अपने में आराम पा गए एक इस्थिती साथियों आती है कि अभी आपके वैरिकोज वेंस हुआ नहीं लेकिन आपको एसास होने लगाए आपकी नसें थोड़ा थोड़ा दिख रही हो तो अगर आपके स्टार्टिब और प्रिवेंशन के लिए आपको हमियोपेथी में कोई दवा चाहिए तो वहाँ दवा भी है और दवा का नाम है पल्सेटिला आप पल्सेटिला नाइगरा 30 पावर में दो दो बूंद उस कंडिशन में ले सकते हैं जब आपके वेरिकोज वेंश आने की स्टिती हो और आपको उसको प्रिवेंट करना हो कि वो और उभार ना आए और जो है वो तो वक्त के साथ ठीक हो ही जाएगा अगर वो और बढ़ेगा नहीं तो उस कंडिशन को ठीक करने की होमेवपैती में बहुत कारगरदवा पल्सेटिला है आप पल्सेटिला 30 का इस्तमाल करके लाप पा सकते हैं फिर एक इस्तिती आती है कि जब आपके वेरिकोज वेंस है और जहां आप उसमें गर्मी में गए आपने सिकाई कर ली तो वेंस में पेन होने लगा दर्द होने लगा तकलीफ होने लगी तो अगर यहाँ condition आपके होती है कि गर्मी के exposure से आपकी veins में तकलीफ होती है तो इसको ठीक करने की हुम्योपैती में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है acid hydrofluoricum acid hydrofluor 30 power में आप दिन में 3 बार 2-2 बून ले लिजे जब आपको गर्मी से तकलीफ बढ़ती हो जलन होती हो कोई भी दवा जो acid family की है उससे आपको जलन और गर्मी से तकलीफ बढ़ेगी तो यहाँ इस city आप में हो तो आप acid hydrofluor 30 दो दो बून तीर पर तीन बार ले लिजे आपको तुरंत लाप मिल जाएगा फिर एक इस city आती है कि आपके varicose veins हो उसमें खुझली हो रही हो बार बार आपको खुझलाना पड़ता हो इचिंग हो रही हो तो अगर यहाँ इस city आप में है कि आपके varicose veins है और आपको veins को बार बार खुझलाना पड़ रहा है उस सिती को ठीक करने की होमियोपैती में बहुत कारगर दवा ग्रिफाइटिस है आप ग्रिफाइटिस 30 दो दो बून दिन में तीन बार ले लें यदि आप थोड़े fat and flabby हैं, मोटे और थुल्थुल हैं आपका पेट अक्सर खराब रहता है, constipation की सिती आपकी बनी रहती है और आपके varicose veins इसमें की खुजली मच रही है, इचिंग हो रही हो उस condition में आप varicose veins ठीक हो जाएगी जब आप ग्रिफाइटिस 30 दो दो बून दिन में तीन बार ले लेंगे फिर साथी हो, homeopathy में एक और इससिती आती की जब varicose veins से bleeding होने लगी अगर varicose veins से bleeding होने लगे तो उसकी homeopathy में बहुत कारगर दवा है उस bleeding को रोकने की वो varicose veins को भी ठीक करने की और वहाँ है sulfur आप sulfur 1 EM की तीन खुराग 5-5 मिनिट के फासले पर भी क्ली ले सकते हैं जब आपको bleeding हो रही हो veins से खून बहने की स्थिती आपके आ गई हो तो sulfur आपकी rescue के लिए आएगी और sulfur और hemeemilis मिल के आपको ठीक करेगी फिर एक condition आती है साथियों की जब आपको पैर में जो veins है जो उल्जी होई torturous veins है आपस में not करी होई गार्ट बंदी होई वालकता फट जाएंगी तो अगर यह स्थिती आपको हो रही है कि आपको लग रहा है आपकी veins फट जाएंगी इतनी torturous हैं तो उसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा वाइपरा है आप वाइपरा 30 दो दो बून दिन में तीन बार ले लें आपकी यह स्थिती ठीक हो जाएगी जो कि आपके torturous veins के कारण हो रही है जब वहाँ जो है बहुत ज़ादा फटने वाला symptom आपको दे रही है फिर एक इस सिती आती है सातियों कि pregnancy के दवरान varicose veins हो गया तो अगर हमारी मताओं बहनों को किसी को varicose veins pregnancy के दवरान हुआ हो या हो तो उसको ठीक करने की होमियोपैथी में कार बहुत कारगर दवा मिली फोलियम है आप मिली फोलियम थार्टी लो दो बून दिन में तीन बार ले ले आप पाएंगी कि आपका varicose veins ठीक हो गया उस condition यहाँ साथियों को दवाएं थी varicose veins के विशय में varicose veins में कुछ साबधानिया भी रखना बहुत आवश्यक होता है मैं आपको चार-पाच बाते इस विशय में बताना चाहूंगा उसके बिना ये video incomplete माना जाएगा पहली साबधानी जो आपको varicose veins के केस में रखनी है वो यहाँ है कि आप जादा देर तक खड़े ना रहें और जादा तर बैठे भी हैं तो आप एक stool या चौकी को रख लें जिससे आपका पैर horizontal portion में आ जाए इससे जो आपका blood का flow है वो वापस heart की तरफ जाने में मदद मिलेगी और ये varicose veins का एक management भी है तो जब भी बैठें तो अपने पैरों को horizontal यानि की इस तरह जमीन से parallel रखने की पूशिश करें दूसरी precaution जो आपको varicose veins की condition में लेनी है tight socks ना पहने मुलाइम socks वो जो नाइकिया एडिडास या तमाम अने कंपनियों के महंगे थोड़े से महंगे होते हैं वो socks आती जो इसमें नहीं होती ही जादा वह socks आप इस्तमाल में लाएं आपका varicose veins नहीं बढ़ेगा और उसमें हराम मिलेगा तीसरी बात यह है कि आप जब रात में लेटें तो पैर पे पतला सा नीचे तकिया लगा ले पतला सा पिलो लगाने से बहुत पतला सा पिलो लगाने से जो blood flow है वो आपका पैर से उपर की तरफ सोता आता रहेगा और आपको varicose veins को ठीक होने में मदद मिलेगा चौथा प्रकॉशन साथियों यह है कि आप multi grain आटा खाएं अपने body को आपको detox करना है और detox करने का सबसे अच्छा तरीका है multi grain आटा यानि बेसन बाज़रा जोचना यह मिला कि उस आटे का आप रोटी बना के 7 करें उसको खाने में उससे भी आपके varicose veins में आराम मिलेगा पांचवी बात यह साथियों जो आपका foot है पैर है उसको थोड़ा नीचे जो foot होता है यह माली यह foot है तो इसको यह pump करते रहें इसको pump करने से जैसा मैंने वीडियो के शुरूरे बता है कि आपका जो blood नीचे pull up हो रहा है नहीं होगा और इसको passive heart beating कहते हैं इसको passive heart कहते है पंपिंग करते हैं तो आप passive heart pumping जब करेंगे तो आपका blood उपर की तरफ पंप होगा और यही varicose veins का कारण है जब यह blood pump नहीं हो पाता है तो इन चीजों का आप थोड़ा सा साबधानी रखें इनसे आपको बहुत अराम मिलेगा अगर आपको कोई query हो तो आप हमारे whatsapp प्रिशी मिलेगी और आपको भी शायद अच्छा लगेगा अगर सातियों आपको हमारा यह video पसंद आया हो हुम्योपैथी को आपके करीब लाने का यह प्रयास पसंद आया हो तो इस video को like कीजिएगा इस video को share कीजिएगा अपने इस channel को subscribe कीजिएगा और bell notification button को click करके सबसे पहले हमारा नया सा नया वीडियो पाते रहिएगा आपका हमारे साथ देने के लिए साथ रहने के लिए बहुत बहुत आभार बहुत बहुत सादूबाद बहुत बहुत धन्यवाद शुक्त कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो